Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे biological and toxin weapon convention, जिसे शॉर्ट फॉर्म में BTWC कहा जाता है। तो सबसे पहले हम जरा देखते हैं कि आखिरी न्यूज़ में क्यों है। देखिए, पिछले दिनों एक न्यूज़ आई थी जिसमें कहा गया कि रसिया का कहना है कि यूएसए यूक्रेन को बायोलॉजिकल वेपन बनाने में हेल्प कर रहा है। दूसरी तरफ अगर यूएसए की बात करें तो यूएसए क्लेम कर रहा है कि रसिया जानबूझ के इस तरह की प्रोपेगेंडा कर रहा है ताकि वो यूक्रेन में बायोलॉजिकल वेपन को यूज कर सके। इस कंटेक्स्ट में एक यूएनएससी की मीटिंग बुलाई गई थी जिसमें इंडिया ने जोर देकर कहा कि BTWC के जो भी नॉर्म्स हैं उसे अच्छी तरह से इंप्लीमेंट किया जाए, वर्ल्ड वाइड शांति स्थापित किया जाए। तो हम इस वीडियो में समझेंगे कि BTWC क्या है, इसके क्या क्या नॉर्म्स हैं, क्या की प्रोविजंस हैं या कि ड्रॉबैक्स वगैरह क्या हैं इसके, उसे एक एक करके समझते हैं। चलिए सबसे पहले जरा हम biological and toxin weapon convention के विषय में समझते हैं। देखिए, इसके विषय में समझने से पहले जरूर जरूरी हो जाता है कि इसकी हम हिस्ट्री को समझ लें कि आखिर ये कन्वेंशन हुआ क्यों था। देखिए, सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम के बाद हमने सेकेंड वर्ल्ड वार में ऐसा पढ़ा है कि जर्मनी जानबूझकर वर्ल्ड वाइड जितने भी नेशन थे या जो अपने यहाँ के जो ज्यूज वगैरह थे उन पे बायोलॉजिकल वेपन वगैरह यूज करता था। या बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्री वगैरह बनी है या बहुत सारे बुक्स में जो लिखे गए हैं उसमें कहा गया है कि जानबूझकर जर्मनी जितने भी ज्यूज थे उन पर टॉक्सिक वेपन यूज करता था, विषैली गैसेज वगैरह जो टॉक्सिक गैसेज थी उन्हें यूज करता था और मास डिस्ट्रक्शन करता था। एक साथ बहुत सारे लोगों को बंद कमरे में, चैम्बर में बंद करके मार देता था या उन्हें डेथ कर देता था। तो उसके बाद से वर्ल्ड वाइड सभी लगभग देशों ने इस तरह की जो टॉक्सिक वेपन वगैरह थे उसे बनाना स्टार्ट कर दिया था। देखिए, सेकंड वर्ल्ड वार जब ख़त्म हुआ उसके बाद एक बात निकल कर आई कि जितने बड़े बड़े नेशन थे, जैसे उस समय का यूएसएसआर हो या फिर यूएसए हो या उस समय के जितने भी अलाई नेशन थे इन लोगों के जो सेकंड वर्ल्ड वार में थे, सब ने अपने यहाँ पर बायोलॉजिकल और टॉक्सिक वेपन बना लिए थे। तो इस तरह की बात निकलने आ लगी कि आने वाले दिनों में इस तरह का कोई मास डिस्ट्रक्शन ना हो, मीन्स किसी भी लेवल पे जैसा कि जर्मनी में देखा गया था वैसा दोबारा ना हो, इसके लिए एक इनिशिएटिव किया गया और इसी के तहत ये कन्वेंशन किया गया जिसका नाम था बायोलॉजिकल वेपन एंड कन्वेंशन। ये स्टार्ट हुआ था कन्वेंशन 1972 में। 1972 से किसी भी नेशन को जो वो आकर इसके पार्टिसिपेट करना चाहता था, इसमें भाग लेना चाहता था, उसके लिए ओपन कर दिया गया था और फाइनली ये 1975 में जाकर इन्फोर्स हुआ था। मीन्स लगभग थ्री इयर्स तक आप देखेंगे बहुत सारे नेशन आगे बढ़ चढ़कर इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। ये कन्वेंशन हुआ था जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और करंट की अगर हम बात करें तो इसमें 183 नेशन पार्टिसिपेट मेंबर है, मीन्स 183 नेशन ने ऑलरेडी साइन कर रखा है और फोर स्टेट पार्टीज वगैरह हैं। और सबसे अच्छी बात अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया भी इस 183 नेशन में शामिल है। तो आपके लिए यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि आपको ये बताना है कि इंडिया ने किस ईयर में BTWC में साइन किया था। तो आगे बढ़ते हैं, जरा हम समझते हैं कि BTWC काम क्या करता है उसके विषय में।
देखिए, अगर हम काम की बात करें तो नाम से ही क्लियर है कि biological and toxin weapon convention है। मीन्स जितने भी बायोलॉजिकल वेपन्स हैं उनके प्रोहिबिट करता है किस चीज़ के लिए, प्रोडक्शन पे, एक्विजिशन पे, ट्रांसफ़र पे और स्टॉक पिलिंग पे। मीन्स ना आप अपने यहाँ कोई नया प्रोडक्शन कर सकते हैं, ना किसी के पास, अगर किसी के पास बायोलॉजिकल वेपन है तो उसे एक्वायर कर सकते हैं या किसी दूसरे को ट्रांसफ़र भी नहीं कर सकते हैं, या अपने यहाँ भी और ज़्यादा आप बढ़ा चढ़ा कर उसे और प्रोडक्शन वगैरह करके स्टॉक पिलिंग नहीं कर सकते हैं। देखिए, कहने की बात है, कन्वेंशन की बात है, लेकिन अभी भी देखते हैं हम बहुत सारे नेशन एक दूसरे पर क्लेम करते हैं कि उनके यहाँ पर बायोलॉजिकल वेपन है। यूएसए हमेशा रसिया के विषय में कहता है, रसिया यूएसए के विषय में कहता है, और भी नेशन जिनका आपस में अच्छा संबंध नहीं हुआ एक दूसरे के ऊपर इस तरह के आरोप लगाते हैं कि सारे देशों ने बायोलॉजिकल वेपन अपने यहाँ बना कर रखे हैं। हाल फिलहाल में आपने देखा भी था जब चाइना से कोविड नाइन्टीन निकल कर आया था तो वर्ल्ड वाइड यही कहा गया कि ये एक लैब में बना हुआ एक बायोलॉजिकल वेपन ही है जो वर्ल्ड वाइड लोगों को इम्पैक्ट कर रहा है। तो कहने को ये कन्वेंशन है, कोशिश हो रही है कि इस तरह की जो भी इसके इम्प्लीमेंटेशन है उसे अच्छे से किया जाए। अब जरा हम BTWC के जो की पॉइंट्स हैं उसके विषय में समझते हैं। देखिए देखिए इस पूरे के पूरे कन्वेंशन में टेन आर्टिकल हैं और टेन आर्टिकल में कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आर्टिकल के विषय में हम जरा समझ लेते हैं। अगर आर्टिकल वन की बात करें तो ये पूरी तरह से बायोलॉजिकल वेपन के डेवलपमेंट को, प्रैक्टिस को, स्टॉक पिलिंग वगैरह को बैन करता है, प्रोहिबिट करता है। अगर सेकंड नंबर आर्टिकल की हम बात करें तो जो जिन लोगों के पास भी ऑलरेडी बायोलॉजिकल वेपन है या जो इस नेशन के इसके कन्वेंशन के पार्ट बनते हैं, उनसे उम्मीद की जाती है कि वो अपने बायोलॉजिकल वेपन को डिस्ट्रॉय करें या फिर उसे पीसफुल पर्पज़ की तरफ ट्रांसफ़र कर दें। मीन्स अगर उनके पास ऑलरेडी है भी तो एटलीस्ट नाइन मंथ के अंदर, नाइन मंथ का टाइम दिया जाता है, नाइन मंथ में उसे डिस्ट्रॉय कर दें और या उसे पीसफुल ट्रांसफ़र करें, ऐसे यूज करें जहाँ से किसी को हार्म ना हो। देखिए आर्टिकल थ्री की बात करें तो इनमें सभी लोगों को इनकरेज या असिस्ट करते हैं कि इस तरह के वेपन्स वगैरह को आप मैन्युफैक्चरिंग वगैरह ना करें। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट इसका आर्टिकल सिक्स है जिसमें कहा गया है कि कोई भी नेशन जो यूएनएससी में जाकर रिक्वेस्ट कर सकता है कि कोई अदर नेशन उसके खिलाफ बायोलॉजिकल वेपन बना रहा है इसे, जिसे एक एग्जांपल्स अगर हम समझें, मान लीजिए कि अगर इंडिया को ऐसा लगता है कि पाकिस्तान चाइना के हेल्प से या फिर यूएसए के हेल्प से कोई बायोलॉजिकल वेपन बना रहा है तो India United Nation Security Council में जाकर रिक्वेस्ट कर सकता है कि आप यहाँ पर इन्वेस्टिगेट कीजिए कि चाहे क्या वाकई में पाकिस्तान बायोलॉजिकल वेपन बना रहा है या या सिर्फ ऐसा नहीं बना रहा है। तो इस तरह की जो भी इन्वेस्टिगेशन वगैरह होती है उनमें कोई नेशन पार्टिसिपेट करता है आगे बढ़ चढ़कर, वो डिनाई नहीं कर सकता, खास करके जो साइनिंग अथॉरिटी नेशंस हैं जिन लोगों ने ऑलरेडी इस कन्वेंशन पर साइन कर रखा है वो उसे डिनाई नहीं कर सकते हैं कि आप हमारे यहाँ इन्वेस्टिगेट वगैरह ना करें। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके की प्रोविजंस हैं, मे बी किसी एग्जाम से पूछ लिए जाएँ। अब जरा हम इसके ड्रॉबैक्स की बात करते हैं। देखिए BTWC के अगर ड्रॉबैक की बात करें तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसका है कि इसका कोई इम्प्लीमेंटेशन बॉडी नहीं है। मीन्स कैसे इंप्लीमेंट होगा, कैसे ये काम करेगा वर्ल्ड वाइड, किस तरह से होगा, कुछ ऐसा बॉडी नहीं बनाया गया है कि समय समय पर कोई जांच करे या ना करे। देखिए अगर रिव्यू की बात करें तो अभी तक सिर्फ एट टाइम रिव्यू हुआ है और ये रिव्यू होता है फाइव ईयर में।
और ये रिव्यू भी कैसे होता है पूरी तरह से, पूरी तरह से इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। खास करके जो भी लीडिंग नेशन वगैरह हैं, यूएसए वगैरह हैं या रसिया वगैरह हैं, वो लोग ही इसको इम्प्लीमेंट करते हैं कि कैसे हो रहा है कैसे नहीं हो रहा है। अब मान लीजिए आपके घर में ऑलरेडी बना हुआ बायोलॉजिकल वेपन है तो कभी आप मानेंगे ही नहीं कि हमारे यहाँ बायोलॉजिकल वेपन है। तो इसके जो इम्प्लीमेंटेशन है उस पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लगाता रहता है कि क्या ये सच में कन्वेंशन काम का है या नहीं है। तो ओवरऑल हम बात करें कुल मिलाकर अभी तक जो कंडीशन है कन्वेंशन काम कर रहा है और जो करंट का सिनेरियो है ये रसिया और यूक्रेन का और ख़ास करके जो यूएसए का जो अभी प्रॉब्लम चल रही है, ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ये तीनों के तीनों नेशन इस कन्वेंशन को साइन कर चुके हैं और इसके साइनिंग अथॉरिटी मीन्स इन लोगों ने इस कन्वेंशन को साइन कर रखा है। तो मे भी हो सकता है कि आने वाले दिनों में अगर रसिया इस तरह की कोई बायोलॉजिकल वेपन वगैरह की यूज करता है तो वर्ल्ड वाइड इसे और अच्छे से इंप्लीमेंट करने की डिमांड होगी। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.